तो अब हम अपना पाठ प्रारंभ करते हैं। पेंसिल अपने पास में रखें और शब्दार्थ लिखते रहें साथ में ही। अस्ति यानी है, गोदावरी नाम है नदी का, तीरे तट पर, विशाल है बड़ा, सालमी ये एक नाम है सालमी, जिसे सेमला भी कहते हैं या सालमी भी लिख सकते हैं, और तरु यानी पेड़। गोदावरी नदी के किनारे पर एक बड़ा सालमी नाम का पेड़ है। फर्स्ट लाइन का हिंदी अर्थ है, गोदावरी नदी के किनारे पर या तट पर एक विशाल सालमी नाम का पेड़ है। नानादि देश आगत्य है, अनेक देशों से आकर रात्रौ रात्रि में पक्षिणों पक्षी तत्रे वहाँ निवसंती रहते हैं या ठहरते हैं। अनेक देशों से आकर रात्रि में पक्षी वहाँ निवास करते हैं। अनेक देशों से आकर रात्रि में पक्षी वहाँ निवास करते हैं। अथ इसके बाद, अथ इसके बाद, इसके बाद कदाचित किसी अवसान सयोरात्रो रात्रि के बीतने पर अस्ताचल चूड़ा विलंबिनी अस्त होने के शिखर पर है या अस्त होने वाला है। भगवती भगवान कुमुदनी नायके, कुमुदनी का नायक, कुमुदनी बोलते हैं चांदनी रात को, रात्र को, रात्रि को, तो रात्रि का नायक यानी चंद्रमा, चंद्रमसी चंद्रमा। लघुपत्नक नामा, ये एक नाम है लघुपत्नक नाम का। बायस यानी कोआ, प्रबुद्ध यानी जागा। कृतांतमेव शिकारी की, ओ, यमराज की तरह, सॉरी यमराज की तरह द्वितीयम दूसरा, आयंतम आते हुए व्याधम शिकारी को अपश्यत देखा।
इसके बाद किसी रात्रि के बीतने पर तथा भगवान चंद्रमा चंद्रमा, या इसका अर्थ यहाँ से लगेगा पीछे से, भगवान चंद्रमा जो रात्रि का नायक है, वो अस्त होने के शिखर पर है या अस्त होने वाला है। उसी समय लघुपतनक नामा, लघुपतनक नाम नाम का बायस प्रबुद्ध है कोआ जागा। इसके बाद किसी रात्रि के बीतने पर तथा रात्रि का नायक या कुमुदनी का नायक भगवान चंद्रमा पूरी तरह अस्त होने के शिखर पर है, तभी लघुपतनक नाम का एक कोआ जागा। कृतांतमेव द्वितीयम और यमराज की तरह दूसरे या दूसरे यमराज की तरह आयंतम आते हुए व्याधम अपश्यत शिकारी को देखा तथा दूसरे यमराज की तरह आते हुए शिकारी को देखा। यहाँ शिकारी को यमराज की संज्ञा दी है क्योंकि यमराज का कार्य है प्राणों का हरण करना और जो शिकारी होता है उसका भी कार्य होता है पशु पक्षियों का, के प्राणों का हरण करना। तो यहाँ इसलिए शिकारी को यमराज की उपमा दी गई है। तम उसे अवलोक्य देखकर अचिंत्यत सोचा, उसे देखकर सोचा, अद्य आज प्रातर एव प्रातः काल ही अनिष्ट दर्शनम जातम, अनिष्ट का दर्शन हुआ है, अशुभ दर्शन हुआ है। न जाने किम, पता नहीं क्या अनवितम दर्शयति, दर्शयसि, दर्शयसति। अनविहितम, अनभिमतम यानी कोई अशुभ दर्शयति दिखाई देगा, कुछ अशुभ दिखाई देगा या कुछ अशुभ होगा। तम उसे देखकर सोचा, आज प्रातःकाल ही अशुभ दर्शन हुआ है, न जाने या पता नहीं आज क्या अशुभ दिखाई देगा।
अतः तद अनुसरण क्रमेण उसका पीछा करता है, व्याकुलोचलित है, व्याकुल होकर चलता है, तथा या अतः व्याकुल होकर के उसका पीछा करता है और उसके पीछे पीछे जाता है, तथा व्याकुल होकर के उसके पीछे पीछे जाता है देखने के लिए कि आज क्या अशुभ होगा। आपको इसका हिंदी अर्थ करना है नोटबुक में, तो ये हिंदी अर्थ है इसका जो हमने अभी पैरा पढ़ा था उसका। तो इस हिंदी अर्थ को आप यहाँ से भी समझ सकते हैं और अपनी नोटबुक में नोट कर लेंगे। इसके बाद अगला पैराग्राफ, अथ इसके बाद तेन उसने व्याधेन शिकारी ने, इसके बाद उस शिकारी ने तंडुल कलान चावल के टुकड़ों को विकीर्य बिखेर कर जालम जाल को विस्तीर्णम बिछाया। इसके बाद उस शिकारी ने चावल के टुकड़ों को बिखेरा और जाल को बिछाया। स वह च और, और वह प्रच्छन्नो यानी छिपकर, भूतवा यानी होकर, स्थित यानी बैठ गया, और वह छिप करके बैठ गया। तस्मिन एव उसी ही काले यानी समय में, उसी समय में ही चित्रग्रीव नामः चित्रग्रीव नाम का कपोत राज है, कबूतरों का राजा, सपरिवारों अपने परिवार के साथ वियति विसर्पान उन्हें देखता है, तान यानी उन्हें, वियति विसर्पान बिखरे हुए उन टुकड़ों को देखता है, तंडुल कलान चावल के टुकड़ों को, और अवलोक्यमान अपश्यत, अपश्यत और अवलोक्यमान से यानी दोनों का अर्थ एक ही है, देखा। इसके बाद उसी समय चित्रग्रीव नाम का कबूतरों का राजा अपने परिवार के साथ वहाँ आता है और उन चावल के टुकड़ों को देखता है या उन चावलों के टुकड़ों को उसने देखा। ततः इसके बाद कपोत राजा है, कबूतरों का राजा, तंडुल कण चावल के टुकड़ों के लुब्धान यानी लोभी या चावल के टुकड़ों को चाहने वाले कपोतान कबूतरों के प्रति यानी के लिए आहे या एकथयत यानी कहा।
इसके बाद कबूतरों के राजा ने चावल के टुकड़ों को चाहने वाले या चावल के टुकड़ों को जो चाहते थे, उन कबूतरों के लिए कहा या उन कबूतरों से बोला। कुतो अत्र अत्र यानी यहाँ, कुतो यानी कैसे, निर्जने यानी निर्जन निर्जन का मतलब जहाँ कोई आदमी नहीं रहता हो, वो होता है निर्जन, बने, वन में, तंडुल कलानाम, कणानाम, चावल के टुकड़े संभव यानी संभव हैं। आगे प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है तो कैसे संभव है? तो यहाँ इस निर्जन वन में चावल के टुकड़े कैसे संभव हैं या यहाँ चावल के टुकड़े कैसे हो सकते हैं? तन्न निरूपिताम तावत, तन्न निरूपिताम तावत। तो इस बात पर या हमें इस बात पर विचार करना चाहिए, तन्न निरूपिताम तावत तो तब तक हमें इस बात पर, तब तो हमें इस बात पर विचार करना चाहिए कि यहाँ निर्जन वन में चावल के टुकड़े कैसे हो सकते हैं। भद्र मिदम, इदम यानी यह भद्र यानी कल्याणकारी या अच्छा, यह कल्याणकारी न यानी नहीं, पश्यामि यानी देखता हूँ, मैं यहाँ अच्छा नहीं देखता हूँ, कल्याणकारी नहीं देखता हूँ, या फिर मैं यहाँ कोई शुभ नहीं देखता हूँ। सर्वथा अविचारितम, सर्वथा हमेशा, अविचारितम बिना विचारे, कर्म न कर्तव्यम कार्य नहीं करना चाहिए। तो सर्वथा अविचारितम कर्म न कर्तव्यम, हमेशा बिना विचारे कार्य नहीं करना चाहिए। तो कबूतरों का राजा इस तरह कबूतरों से बोलता है। तो एतद वचनम, इस वचन को या इस वाणी को श्रुत्वा सुनकर कश्चित किसी कपोतः कबूतर ने सदर्पम घमंड के साथ या घमंड में आह या एकथयत यानी कहा। तो इस वचन को सुनकर किसी कबूतर ने घमंड के साथ कहा या वो घमंड में बोला। ईर्षी, ये श्लोक है, इसे ध्यान से देखें। यहाँ ईर्षी है, अपनी पुस्तक में देख लें या मिसप्रिंट है इसमें। तो ईर्षी, ईर्षा, घृणी, घृणा, त्वम संतुष्ट है, संतोषी नहीं होना यानी असंतोषी होना, क्रोधनो क्रोध करना, नित्य संकित है हमेशा शंका करना या सदैव शंका करना, परभाग्योपजीवी और जो दूसरों के भरोसे जीते हैं, च और सड़ेते छह दुख भागिने दुख के कारण होते हैं, या ये जो छह गुण जिनमें होते हैं वो हमेशा दुख के भागीदार होते हैं, उन्हें दुख मिलता है। ये इसके शब्दार्थ थे। हिंदी अर्थ देख लें इसका। ऐसे व्यक्ति जो ईर्ष्या, घृणा, कभी संतुष्ट नहीं होना, क्रोध करना, हमेशा शंका करना, शक करना तथा जो दूसरों के भाग्य के भरोसे जीते हैं। ये छह बातें बताई गई हैं। कौन कौन सी हैं? नंबर एक, ईर्ष्या करना। नंबर दो, घृणा करना। नंबर तीन, कभी संतुष्ट नहीं होना। नंबर चार, क्रोध करना। नंबर पाँच, हमेशा शंका करना। और नंबर छः, दूसरों के भाग्य के भरोसे जीना। ये छह दुख के कारण होते हैं या ये गुण जिसके अंदर होते हैं वो हमेशा दुख के भागीदार होते हैं, उन्हें हमेशा दुख की प्राप्ति होती है। एक बार फिर श्लोक का हिंदी अर्थ देख लें। तो वो कबूतर घमंड के साथ क्या कहता है, उस कबूतर की बात को काटते हुए या उसका अपमान करते हुए कि ऐसा व्यक्ति जो हमेशा ईर्ष्या करता है, घृणा करता है, कभी संतुष्ट नहीं होता, क्रोध करता है, हमेशा या सदैव शंका करता है और जो दूसरे के भाग्य के भरोसे जीता है, ऐसा व्यक्ति दुख का भागीदार होता है।